किसी भी विषय के बहुत से उदाहरणों को हल करना बहुत ही उपयोगी होता है। तो साइंटिफिक नोटेशंस यानी वैज्ञानिक संकेतन के कुछ उदाहरण हम देखेंगे, यानी हम कुछ संख्याएँ लेंगे और उन्हें उनके मानक रूप में लिखेंगे। हम विभिन्न प्रकार के उदाहरण इस वीडियो में लेंगे और अंत में हम कुछ कैलकुलेशंस और कॉम्प्यूटेशंस भी करेंगे और उन कॉम्प्यूटेशंस में हम वैज्ञानिक संकेतनों का भी प्रयोग करेंगे। मैं यहाँ कुछ संख्याएँ लिखूँगा। Zero point zero zero eight five two, शून्य दशमलव शून्य शून्य आठ पाँच दो, दूसरी संख्या है सात शून्य एक दो शून्य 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 शून्य। मैं मनमाने ढंग से जीरोस लिख रहा हूँ। अगली संख्या है zero point zero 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 zero. कुछ जीरोस मैं और लिखूँगा लेकिन अब बोलूँगा नहीं। पाँच ज़ीरो ज़ीरो। अगली संख्या है, पहले यहाँ दशमलव लगा देता हूँ। अगली संख्या मैं लेने जा रहा हूँ सात दो तीन। अगली संख्या हम लेते हैं, नेक्स्ट नंबर is दशमलव छह, ज़ीरो दशमलव छह। अब एक और संख्या ले लेते हैं ताकि सभी तरह की संख्याएँ आ जाएँ। नंबर लेते हैं, नंबर is आठ दो तीन और इसके आगे कुछ जीरोस लगा देते हैं जितनी आप चाहें। तो इस पहली संख्या को यदि हम साइंटिफिक नोटेशंस में व्यक्त करना चाहें तो हमें 10 के सबसे अधिक घातांक को लेना होगा जो इसके लिए उपयुक्त हो। तो इसमें पहला पद जो शून्य नहीं है वो है ये। देखते हैं ये दशमलव के दाईं तरफ़ कौन से स्थान पर है, गिन लेते हैं। एक दो तीन, तो ये बराबर होगा, so it's going to be equal to eight. इसको लिखा हमने यहाँ दशमलव पाँच दो। तो पहले पद के बाद जो भी है वो दशमलव के दाईं तरफ़ लिख दिया है, दशमलव पाँच दो गुणा दस। अब हम इन पदों को गिन लेते हैं, एक दो तीन, दस की घात ऋणात्मक तीन। इसे आप इस तरह भी समझ सकते हैं कि ये कुछ अधिक है आठ और आधे हजारांश से, थाउजेंड्स। इनमें प्रत्येक एक हजार है और हमारे पास इसका आठ दशमलव पाँच दो है। अब इस संख्या को देखते हैं, इसमें कितने शून्य हैं। ये हो गए तीन, छह, नौ, बारह। तो एक बार फिर से हम शुरू करते हैं सबसे बड़े पद से। ऐसा सबसे बड़ा पद जो जीरो नहीं है, यहाँ पर यह पद होगा जो सबसे बाएँ स्थान पर है, जो है सात। तो ये होगा सात दशमलव जीरो एक दो, ये बराबर होगा seven point zero one two गुणा दस की घात कितनी होगी? ये होगा गुणा दस की घात एक के आगे इतनी जीरोस। यहाँ ये एक हो गया, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह जीरोस होंगे।
स्पष्ट कर दूँ यहाँ, आप सिर्फ़ जीरोस को नहीं गिनेंगे, बल्कि हमें पहले पद के बाद के सभी स्थानों को गिनना है। तो ये हो जाएगा एक के बाद बारह जीरोस, यानी ये होगा गुणा दस की घात बारह, टेन टू द ट्वेल्व. ये तो मुश्किल नहीं था, बहुत आसान है। अब इस संख्या को लेते हैं। यदि हम दशमलव के बाईं तरफ़ देखें तो ये पद है जो ज़ीरो नहीं है, ये है पाँच, तो ये बराबर होगा पाँच, इसके दाईं तरफ़ कुछ नहीं है, ये तो पाँच दशमलव ज़ीरो ज़ीरो है। यदि और बारीकी से इसे देखें तो ये होगा पाँच गुणा, अब कितने अंक होंगे दाईं तरफ़ या दशमलव के बाद, यानी दाईं तरफ़ कितने अंक या पद हैं, ये हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, और हमें इसको भी गिनना होगा तो चौदह, तो पाँच गुणा दस की घात ऋणात्मक चौदह। अब इस संख्या को इसके मानक रूप में लिखना थोड़ा मुश्किल होगा, चलिए कोशिश करते हैं। तो दस का अधिकतम गुणज जो इसमें जाएगा वो है एक सौ। आप इसे एक सौ लिखें या दस की घात दो लिख सकते हैं, और ये यहाँ सबसे बड़ा पद है। अगर इन्हें जीरोज मान लें तो ये है एक सौ जो जाएगा सात सौ तेईस में, 723 में, और तब ये हो जाएगा सात दशमलव दो तीन गुणा, यहाँ हम लिख सकते हैं एक सौ, लेकिन हम साइंटिफिक Notation का ही प्रयोग करेंगे तो यहाँ लिखते हैं दस का वर्ग। अब हमारे पास है ये नंबर, इसमें पहली नॉन जीरो टर्म क्या है, ये है ये पद, तो ये होगा छह गुणा। अब देखते हैं कि दशमलव के दाईं तरफ ये कौन से स्थान पर है, ये है पहले स्थान पर, तो गुणा दस की घात ऋणात्मक एक। देखिए ये समझ में आता है क्योंकि ये बराबर होता है छह भाग दस के, क्योंकि दस की घात ऋणात्मक एक होता है एक बटा दस यानी जीरो दशमलव छह। एक और इसमें अल्प विराम या कॉमास लगा लेते हैं जिससे जीरोस का गिनना आसान हो जाए। तो इसमें सबसे बड़ा अंक है आठ, तो इसको हम लिखेंगे इस तरह आठ दशमलव दो तीन। इसमें शेष सभी अंक जीरोस हैं तो कुछ और नहीं लिखेंगे। गुणा दस की घात कितनी है ये जानने के लिए देखते हैं कि यहाँ कितने अंक हैं आठ के बाद, तो ये हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस। आठ दशमलव दो तीन गुणा दस की घात दस। उम्मीद है आप समझ गए होंगे, बहुत ही आसान है। इन गणनाओं या कैलकुलेशंस को करना एक योग्यता है। मैंने आपको ऐसा क्यों होता है इससे पहले वाली वीडियो में यह बताया था। अगर आप इसे गुणा करेंगे आठ दशमलव दो तीन गुणा दस की घात दस से तो आपको यही संख्या प्राप्त होगी। आप दस की घात दस से कोई छोटी संख्या लेकर अभ्यास करके देखें, दस की घात पांच ले लें, तब आपको दूसरी संख्या मिलेगी जिसमें आठ के बाद पांच अंक होंगे। चलिए हम कुछ और उदाहरण लेते हैं, इसमें हम कुछ कॉम्पिटिशन्स भी करेंगे। मान लीजिए एक संख्या लेते हैं, हम एक बहुत ही छोटी संख्या लेते हैं, संख्या है दशमलव zero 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 छह चार। और लेते हैं एक बड़ी संख्या और फिर हम करेंगे दोनों को मल्टीप्लाई यानी गुणा। इसे मैं गुणा करना चाहूँगा एक बहुत बड़ी संख्या से, तीन दो, इसके आगे मैं कुछ जीरोस लगा देता हूँ। चलिए इतनी जीरोस काफी हैं, तो इन्हें हम गुणा तो कर सकते हैं लेकिन थोड़ी मुश्किल होगी। लेकिन यदि हम इन्हें इनके मानक रूपों में परिवर्तित कर लें तो पहली बात इन्हें व्यक्त करना आसान हो जाएगा और फिर आप देखिएगा कि इन्हें गुणा करना भी सरल हो जाएगा। तो ये ऊपर वाली संख्या पहले इसे इसके मानक रूप में बदलते हैं। ये होगी छह दशमलव चार, सिक्स पॉइंट फोर गुणा दस कितना होगा? एक दो तीन चार पांच छह, मुझे छह को भी गिनना होगा तो दस की घात ऋणात्मक छह, और इसको हम कैसे लिख सकते हैं? ये हो जाएगा तीन दशमलव दो, थ्री पॉइंट टू। अब हम तीन के बाद के अंकों को गिनेंगे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, तो तीन दशमलव दो गुणा दस की घात ग्यारह। तो जब हम गुणा करेंगे इन दोनों को तो ये बराबर होगा छह, इसके लिए दूसरा रंग लेता हूं, बराबर होगा छह दशमलव चार गुणा दस घात ऋणात्मक छह टाइम्स गुणा तीन दशमलव दो गुणा दस की घात ग्यारह, जो हमने पिछली वीडियो में भी देखा था। छह दशमलव चार गुणा तीन दशमलव दो, मैंने यहां गुणा के क्रम को बदल दिया है, गुणा ten to the minus six गुणा ten to the eleventh power. तो अब ये किसके बराबर है? इस गुणन के लिए हम कैलकुलेटर का प्रयोग नहीं करेंगे, साधारण गुणा ही तो है। तो छह दशमलव चार गुणा तीन दशमलव दो, कुछ देर के लिए इन डेसिमल्स को भूल जाएं, बाद में देखेंगे। तो दो गुणा चार आठ, दो गुणा छह बारह, तो ये हो गया एक सौ अट्ठाईस, यहां लिख दिया हमने जीरो। तीन गुणा चार हुआ बारह, कैरी किया एक, तीन गुणा छह अट्ठारह, जोड़ेंगे ये एक, लिखेंगे यहां उन्नीस, ये हुआ एक सौ बयानवे। इनका योग करेंगे तो यहां मिला आठ चार, एक जमा नौ दस, कैरी किया एक, ये हो गया दो। अब हम गिनेंगे अंक जो डेसिमल्स की दाईं तरफ हैं। एक अंक यहां है, एक अंक यहां है, दो अंक हैं दशमलवों के बाद में, ये गिना एक दो लगाया पॉइंट। तो छह दशमलव चार गुणा तीन दशमलव दो बराबर है बीस दशमलव चार आठ, तो ये हो गया ट्वेंटी पॉइंट फोर एट गुणा, यहां देखिए इनके आधार समान हैं तो हम घातांकों यानी एक्सपोनेंट्स का योग करेंगे तो ऋणात्मक छह जमा ग्यारह कितना होगा? ये होगा दस की घात पांच, ten to the fifth power minus six and eleven. ठीक है, दस की पांचवी घात। तो इसका यही उत्तर है। हम अपनी गणनाएं या कैलकुलेशंस पूरी कर चुके हैं, उत्तर भी मिल गया, लेकिन क्या ये उत्तर वैज्ञानिक संकेतन में है, मानक रूप में है? नहीं। अगर आप ध्यान से देखें तो ये उत्तर मानक रूप में नहीं है, क्योंकि इस संख्या को भी सरलतम रूप में लाया जा सकता है। हम इसे लिख सकते हैं, मैं इस तरीके से करता हूं।
इसे विभाजित करते हैं दस से। किसी भी संख्या को दस से गुणा या भाग तो कर ही सकते हैं। इसे इस तरह लिख लेते हैं, एक बटा दस लिख लेते हैं इस तरफ़ और दस से गुणा करते हैं इस तरफ़। इससे हमारी संख्या नहीं बदलेगी, हमने भाग दिया दस से और गुणा भी किया दस से, यानी ये समान है एक के गुणन या विभाजन से। तो यदि हम इसको डिवाइड करेंगे दस से तो प्राप्त होगा दो दशमलव ज़ीरो चार आठ, और इसको दस से गुणा करेंगे तो गुणा दस होता है दस की घात एक, तो घातांकों का योग करेंगे गुणा दस की घात छह। तो अब इस तरह आपको इसका मानक रूप प्राप्त हो गया है। ये यहाँ पर हमने बहुत मल्टीप्लिकेशन कर लिया। अब हम करेंगे विभाजन यानी डिवीज़न करेंगे। तो अब हम इसको डिवाइड करेंगे इससे, यानी विभाजित करेंगे तीन दशमलव दो गुणा दस की ग्यारहवीं घात को छह दशमलव चार गुणा दस की घात ऋणात्मक छह से, ten to the minus six power. और ये बराबर है तीन दशमलव दो बटा छह दशमलव चार के। हम इनको यहाँ अब अलग अलग कर सकते हैं, तो ये होगा ये गुणा दस की ग्यारहवीं घात टेन टू द इलेवेंथ बटा दस की घात ऋणात्मक छह। इन दोनों को गुणा करने पर वापस हमें यही प्राप्त हो जाएगा। तो तीन दशमलव दो बटा छह दशमलव चार बराबर है दशमलव पांच के, क्योंकि बत्तीस आधा है चौसठ का या तीन दशमलव दो आधा है छह दशमलव चार का। तो ये है पॉइंट फाइव यहां पर, और ये कितना है? ये है दस की घात ग्यारह बटा दस की घात ऋणात्मक छह। जब डिनोमिनेटर या हर में ऐसी संख्या हो तो आप उसे ऐसे लिख सकते हैं, यह बराबर है दस की घात ग्यारह बटा दस की घात ऋणात्मक छह समान है दस की घात ग्यारह गुणा दस की घात ऋणात्मक छह और इसकी घात ऋणात्मक एक, यानी यह बराबर है ten to the eleventh times ten to the sixth. देखिए ये है दस की ग्यारहवीं घात बटा दस की घात ऋणात्मक छह, तो एक बटा कुछ होता है उस कुछ की घात ऋणात्मक एक, और फिर मैंने घातांकों को गुणा कर दिया। तो इस तरह यह बराबर होगा दस की घात सत्रह के, ten to the seventeenth power. आप इसे इस तरह भी समझ सकते हैं कि यदि आधार समान या बराबर हो, जैसे यहां दस है और आपको विभाजित करना है, तो न्यूमरेटर यानी अंश के घातांक में से हर का घातांक घटा दें। जैसे यहां ग्यारह घटा छह जो होगा ग्यारह जमा छह जो बराबर है सत्रह के। तो इस विभाजन या डिवीजन वाले प्रश्न का उत्तर है जीरो दशमलव पांच गुणा दस की सत्रहवीं घात, जो कि सही उत्तर है। लेकिन यदि आप आग्रह करें और इसे मानक रूप में देखना चाहें तो ये बड़ा या अधिक होना चाहिए एक से, तो उसके लिए गुणा करेंगे दस से इस तरफ, इस साइड मल्टीप्लाई करें दस से और इस तरफ विभाजित करें दस से, यानी गुणा करें एक बटा दस से। तो देखा आपने, इस तरह नंबर वही रहेगा जब इसे गुणा करेंगे दस से और डिवाइड भी करेंगे दस से। तो इस तरह ये हो जाएगा पांच, इसे गुलाबी रंग से लिखता हूं, ये हो जाएगा यहां पांच, दस गुणा दशमलव पांच पांच गुणा।
दस की घात सत्रह भाग दस, ये समान है दस की सत्रहवीं घात गुणा दस की घात ऋणात्मक एक, ये दस की घात ऋणात्मक एक है तो ये बराबर है दस की सोलहवीं घात के ten to the sixteen power. यही हमारा उत्तर है। जब हमने इसको विभाजित किया तो उम्मीद है संख्याओं के मानक रूप या साइंटिफिक Notation को लेकर जो भी सवाल आपके मन में थे उनके उत्तर आपको मिल गए होंगे। इनका आप और अभ्यास करेंगे तो और अच्छी तरह समझ सकेंगे।